उम्र से पहले बालों का सफ़ेद होना, बालों का बहुत ही ज़्यादा झड़ना या बाल बहुत ज़्यादा बेजान होना, बालों में कितने सारे आपने प्रोडक्ट्स यूज़ कर लिए, रेमेडीज़ ट्राई कर ली, बट फिर भी बालों की ग्रोथ नहीं बढ़ना। तो आज मैं आपके साथ एक रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों, जो रेमेडी आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के साथ साथ आपके दो मुखे बालों को दूर करेगी, आपके बालों को मुलायम बनाएगी, सिल्की बनाएगी, शाइनी बनाएगी और बेजान बालों में चमक लेके आएगी, उसकी जो डलनेस है उसको दूर करेगी। तो देख लेते हैं इस रेमेडी को बनाना कैसे है। तो इसके लिए सबसे पहले चाहिए आपको दोस्तों Alovera Gel. तो Alovera जो जेल चाहिए हमें, एकदम फ्रेश Alovera हमें यहाँ पे चाहिए। आप प्लांट से Alovera तोड़िए, फ्रेश लीव लेके आइए, उसको आपको मोटा मोटा कट कर लेना है। पहले उसका जो येलो एक्सट्रैक्ट होता है उसको आप हटा लीजिए और इसको मोटा मोटा कट कर लीजिए। तो ये बाउल में हमने कट कर लिया है। उसके बाद हमें ऐड करना है दोस्तों यहाँ पे प्याज। प्याज आपको ऐसा लेना चाहिए दोस्तों, जब आप अपने बालों के लिए यूज़ कर रही हैं, एक तो प्याज हमेशा टाइट होना चाहिए। टाइट होगा तो वो प्याज फ्रेश होता है। फ्रेश होने से क्या होगा कि उसमें जो रसीला पदार्थ होता है प्याज का, वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। तो आपको क्या करना है, Alovera Gel और यहाँ पे मैं हाफ अनियन ले रही हूँ, इसको मैं मोटा मोटा कट करके हम इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसका हमें बना देना है दोस्तों एक पेस्ट आपको बना देना है Alovera Gel और अनियन का। ये दोनों चीज़ें दोस्तों बड़ी सिंपल हैं बट बहुत ही पावरफुल चीज़ें हैं। Alovera Gel में आपको पता है एंटी एलर्जिक गुण, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। और इसको अब हमें क्या करना है, जब हम इसका पेस्ट निकाल लें तो आप इसे एक छन्नी की हेल्प से इसे अच्छे से छान लीजिए कि जो इसका कोई भी कण हमारे बालों में ना रहे, इसलिए हम इसे स्ट्रेन कर रहे हैं, अदरवाइज़ आपको स्ट्रेन करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए, ये हमारी रेमेडी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है दोस्तों। इसको आपको अप्लाई कैसे करना है, इसको आपको किसी भी टाइम ऐसे अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम तीन घंटे आपको अपने बालों में रखना है, नहीं तो आप ओवरनाइट रखना चाहते हो तो वो बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। आप देखेंगे तीन चार दिन में अगर आपको हेयर फॉल का इशू है, दो या तीन दिन में ही कंटिन्यूसली लगाइए, हेयर फॉल बिल्कुल रुकना बंद हो जाएगा। साथ ही साथ बेजान बालों में जान लेके आएगा, बाल आपके इससे मुलायम हो जाएंगे, सिल्की होंगे, शाइनिंग हो गए। जो दो मुख्य बालों की समस्या होती है ना, वो भी इससे दूर हो जाएगी। तो पूरे बालों में से आप अप्लाई कर लीजिए, दो तीन घंटे के लिए रहने दीजिए, उसके बाद अपने बालों को वॉश कर लीजिए। अनियन जूस आपको पता है Hair Growth के लिए, हेयर फॉल के लिए रामबाण चीज़ें हैं ये। इसको आप अपने बालों की जड़ों से लेकर पूरी लेंथ पे लगाइए। लेंथ पे इसलिए लगाना ज़रूरी है क्योंकि इसमें Alovera Gel है जो आपके बालों को शाइनी, सॉफ्ट और मुलायम बनाएगा, दो मुख्य बालों की समस्या को दूर करेगा। अगर उम्र से पहले आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो उस परेशानी को भी दूर करेगा। तो दो या तीन घंटे बाद अपने बालों को वॉश कर लीजिए और ख़ुद इसके रिज़ल्ट आप देखेंगे, ऑसम रिज़ल्ट आपको मिलेंगे।